हल ही में हुई G20 सम्मिट सम्मेलर में शामिल हुए कैनडा के पीम जस्टीन टूडो ने भारत पर काफी चौकाने वाले आरोप लगा दिये हैं दरसल पीम मोदी के साथ हुई खालिस्तानी आतंगवादियों को लेकर बाचित के बाद कैनडा के पीम ने कुछ ऐसा कह दिया है जो भारत और कैनडा के बीच जंग का माहौल पैदा भी कर जकता है बता दे की निजजर की 18 जून को गोली मार कर हत्या कर दी गई थी टूडो का कहना है कि कैनडा की सुरक्षा एजनसिया निजजर की हत्या की जांच कर रही है उन्होंने संसत को बताय कि पीम मोदी से कहा गया है कि इस मामले में भारत सरकार किसी भी तरह से शामिल होती है तो ये सुईकारे नहीं होगा और जांच में सयो की मांग भी की गई है टूडो ने कहा कि कानडा के नागरिक की कैनडा की धर्ती पर हत्या में किसी भी विदेशी सरकार का शामिल होना स्वेकारे नहीं होगा उन्होंने कहा बीटे कुछ हपते से कैनेडा की सुरक्षा एजन्सिया सक्रिय होकर कैनेडा के नागरिक हरदी सिंग निजर की हत्या और भारत सरकार के एजन्ट के बीच संभावित तात होने की जाज कर रही है इधर कैनेडा के विदेशी मंत्री मैलनी जॉली ने भी बताया है कि कैनेडा में भारती एक खूफिया पर मुखों को भार का रास्ता दिखा दिया गया है हाला कि अधिकारी का नाम सारवजिक नहीं किया गया उन्होंने कहा अगर ये सच सावित होता है तो ये हमारी संप्रभूता और उस नियम का बड़ा उलंगन होगा जो तै करता है कि देश आपस में किस तरह काम करेंगे जॉली ने ये भी कहा कि टूडो ने इस मामले को अमेरिकी राष्ट पती जो वाइडन के सामने भी उठाया था कैनेडा सरकार में मंत्री डॉमिनिक ले बलांक ने कहा कि कैनेडा के राष्टी सुरक्षा, सलाकार और जासूसी सेवा के परमुक इस मामले को लेकर भारत जबाब देते हैं